इस वीडियो में आपको दिखाएंगे Mozilla Firefox का Download Location आप किस तरीके से चेंज कर सकते हो। Mozilla Firefox का Download Location चेंज करने के लिए सबसे पहले Mozilla Firefox open करने के बाद राइट साइड में ये जो ट्रिपल डॉट आपको दिखाई देते हैं, इसके अंदर आके सिंपली आपको सेटिंग्स के अंदर आना होगा। सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा काफ़ी सारा टैब। लेफ्ट साइड में यहाँ पे देखिए ये है General टैब, ये General टैब के अंदर आपको रहना होगा एंड यहाँ पे आके आपको स्क्रॉल करना होगा नीचे, ठीक है। इस बार को पकड़ करके भी स्क्रॉल कर सकते हैं एंड माउस का व्हील घुमा करके भी आप स्क्रॉल कर सकते हो। अब यहाँ पे देखिए ये वाला ऑप्शन है। अब ये देख के ही आप मत छोड़िए क्योंकि इसके अंदर कुछ एडवांस चीज है वो आपको समझा देंगे। अब यहाँ पे देखिए ये है save file location. File location किस तरीके से सेव करना है, जैसे कि यहाँ पे हम लोग जो है ब्राउजर के ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा किसी भी एक स्पेसिफिक फाइल लोकेशन को सिलेक्ट करने के लिए। तो ब्राउजर के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपका जो एक्सप्लोरर है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी एंड यहाँ पे आपको लोकेशन दिखाना होगा। जैसे कि यहाँ पे हम लोग desktop दिखा देंगे, यह है desktop एंड desktop के अंदर यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करके दिखा देंगे, या पहले से ही आप फोल्डर क्रिएट करके रख सकते हो। मेरा फोल्डर क्रिएट नहीं है इसीलिए यहाँ पे फोल्डर एक क्रिएट कर लिया। जिस तरीके से फोल्डर क्रिएट करना तो उस तरीके से फिर यहाँ पे फोल्डर को सिलेक्ट करके सिलेक्ट फोल्डर पे आप क्लिक कर दीजिए। अगर यहाँ पे फोल्डर ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है तो फोल्डर क्रिएट करने की जरूरत नहीं है। जो फोल्डर आप चाहते हो सिंपली उस फोल्डर के ऊपर क्लिक कर दीजिए एंड यहाँ पे सिलेक्ट फोल्डर के ऊपर आप क्लिक कर दीजिए तो वो फोल्डर आपका सेट हो जाएगी। लेकिन जब भी किसी भी चीज़ डाउनलोड होगी ना वो ऑटोमेटिकली आपसे पूछेगा नहीं, ऑटोमेटिकली इसी फोल्डर के अंदर डाउनलोड हो जाएगी। लेकिन अगर आप ये ऑप्शन को चेक मार्क कर देते हो always ask you where to save save files, मतलब इसके ऊपर अगर आप क्लिक कर देंगे तो जो भी फाइल डाउनलोड होगी वो आपको सबसे पहले पूछेगा कि कहाँ पे सेव करना है। एक डायलॉग बॉक्स ओपन होगा एक्सप्लोरर की एंड वो आपसे पूछेगा कि इस फोल्डर के करना है, इस फोल्डर में करना है एंड फोल्डर दिखा देंगे उसी फोल्डर में होगा। एंड बाय डिफॉल्ट ये जो फोल्डर है यही ओपन होगा। तो अगर आप चाहते हो इस फोल्डर के अंदर हो तो ऑटोमेटिकली एंटर प्रेस कर देंगे तो फोल्डर के अंदर जो है किसी भी फाइल आप डाउनलोड करो, चाहे वीडियो ऑडियो कुछ भी है, वो उसके अंदर सेव हो जाएगी।